नमस्कार मित्रों, मैं हूँ कीर्ति और KIRTI KI BAGIYA में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे बैंगन पर लगने वाले कीड़ों के बारे में। आज सुबह जब मैं अपने गार्डन में आई तो मैंने देखा कि मेरे बैंगन के पौधे पर छोटे-छोटे कीड़े लग गए हैं और कुछ कीटों ने उन पर अपने अंडे भी दिए हुए हैं। तो इसको बहुत ही आसानी से हम रिमूव कर सकते हैं। उसके लिए मित्रों, आप अपने पौधों को अच्छे से पानी से नहला दीजिए। पानी की धार को बहुत ज़्यादा तेज़ रखिए और तेज़ धार से हर एक पत्ते को आप धो दीजिए। दोनों तरफ से अपने पत्तों को अच्छे से नहला देना है। आपके गार्डन में जितने भी पौधे हैं आप उन सभी को बहुत अच्छे से नहला दीजिए। उससे आपके 90% कीड़े धुल जाएँगे। अपने सभी पत्तों को पानी का छिड़काव तेज गति से कीजिए, जिससे कि आगे से पीछे से सभी कीड़े हट जाएँ। सारे कीड़े आपके रिमूव हो जाएँगे। उसके बाद आप अपने पौधे को पत्ते सूखने तक 4-5 घंटे के लिए छोड़ दीजिए। मैंने पानी की धार इनमें सुबह डाली है, उसके बाद हम इन्हें शाम तक के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। सभी पौधों को मैंने पानी से अच्छे से धो दिया है। फ्रेंड्स, इस पौधे में मरोड़ा रोग हो गया है तो मैं इस डंडी को तोड़कर अलग कर दूँगी। जिन पत्तियों में मरोड़ा रोग हो गया है आप उन्हें रिमूव कर दीजिए। जहाँ से हमने डंडी तोड़ी है वहाँ से नए पत्ते हमारे दोबारा निकलने स्टार्ट हो जाएँगे। अब हम अपने पौधों को ऐसे ही छोड़ देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सुबह इनके ऊपर पानी डाला था। अब 90% कीड़े हमारे धुल चुके हैं और पत्तों का पानी सूख चुका है। अब हमें लकड़ी की राख या फिर उपले की राख लेनी है। शहरों में लकड़ी की राख नहीं मिल पाती, चूल्हे की राख, तो मैंने अपने पूजा की राख जो नवरात्रि में हम कंडे जलाते हैं उस सामग्री की राख हवन कुंड की इकट्ठी करके रख ली थी और अपने सभी पत्तों पर अब हम इसको छिड़केंगे। हमें हर एक पत्ते के ऊपर ये कंडे की राख को छिड़क देना है।
जो भी आपके यहाँ पर कहीं चूल्हा जलाता है या फिर आप सर्दियों में हाथ सेकने के लिए अगर लकड़ियाँ कोई जलाता है तो वहाँ से आप राख लाकर इकट्ठी कर कर रख लीजिए। ये हमारे गार्डन के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होती है। बस आपको हर पौधे के हर पत्ते पर बैंगन के दोनों तरफ से राख को छिड़क देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, आप जब अगले दिन पानी दें तो पत्तों को गीला ना करें, सिर्फ जड़ में पानी दें। ये बहुत ही कारगर उपाय है। हमारे इतने आसान से उपाय से ही सारे कीड़े हमारे रिमूव हो जाएंगे और हमें किसी भी कीटनाशक की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। तो फ्रेंड्स, आपको आज की मेरी जानकारी कैसी लगी? आपको अगर मेरी जानकारी अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Okay friends, thank you and bye bye.